नमस्कार दोस्तों, shirsh prasidh pictures चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, 70-80 के दशक में एक तरफ जहां एक्शन और रोमांस फिल्मों का दौर चल रहा था, तो दूसरी तरफ एक ऐसी टीम थी जो लीक से हटकर काम कर रही थी और इस टीम ने हॉरर फिल्मों का चलन शुरू किया और आगे चलकर यह टीम हॉरर फिल्मों की एक ब्राण्ड नेम बनकर उभरी और वह ब्राण्ड नेम था रामसे ब्रदर्स। दोस्तों, आगे चलकर यह रामसे ब्रदर्स की टीम ने हॉरर फिल्मों में एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी थीं और उन फिल्मों में वीराना, दो गज ज़मीन के नीचे, इसके अलावा और भी कई फिल्में शामिल हैं। तो यह रामसे ब्रदर्स यह 7 भाइयों की टीम थी और यह सातों भाई मिलकर काम करते थे। दरअसल इन 7 भाइयों के पिता फतेह चंद राम सिंघानी भारत विभाजन से पहले लाहौर में इनका इलेक्ट्रॉनिक्स का बिजनेस था। इनकी रेडियो की दुकान थी। दरअसल जो फॉरेनर्स इनके शॉप पे आते थे तो इनके नाम का उच्चारण करने में उन्हें तकलीफ़ होती थी। इस वजह से वह फतेह चंद राम सिंघानी न कहकर उन्होंने इनका नाम रामसे रख दिया था और तब से इनका नाम रामसे पड़ गया। फतेह चंद राम सिंघानी के परिवार में उनके 7 बेटे और 2 बेटियां थीं। दोस्तों, भारत विभाजन के बाद फतेह चंद राम सिंघानी यानी कि रामसे अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई आकर बस गए और मुंबई के लेमिंगटन रोड में उन्होंने फिर से वही अपनी रेडियो की दुकान खोल ली। हालांकि फतेहचंद राम सिंघानी का झुकाव फिल्मों की तरफ ज़्यादा था और उन्हें फिल्में देखने का शौक़ भी खूब था। तो उसी दौरान इन्होंने शहीद आजम भगत सिंह और रुस्तम सोहराब नामक फिल्म में पैसा भी लगाया था। हालांकि यह दोनों फिल्में नहीं चली थीं, लेकिन फिल्म निर्माण के जज्बे में उनमें कोई कमी नहीं आई और कुछ समय के अंतराल इन्होंने एक और फिल्म का निर्माण किया जिसका नाम था नन्ही मुन्नी लड़की। हालांकि यह फिल्म भी कुछ खास नहीं चली, लेकिन इस फिल्म के एक सीन जिसमें पृथ्वीराज कपूर मास्क पहनकर एक छोटी सी बच्ची को डराते हैं, तो यह वाला सीन काफ़ी पॉपुलर हुआ। बस यहाँ से ही उन्हें हॉरर फिल्में बनाने का आइडिया आया। फिर तब से इन्होंने डिसाइड कर लिया कि अब कुछ भी किसी भी तरह का जॉनर में हाथ नहीं लगाना है, अब बनानी है तो सिर्फ हॉरर फिल्में ही बनानी है। दोस्तों, इस फिल्म के निर्माण के दौरान उन्हें टेक्निकली कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ा। उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि उन्हें टेक्निकली दूसरों पर डिपेंड रहना पड़ता है और अपना काम वह बखूबी नहीं निभाते हैं और बहुत ही पैसे भी खर्च हो जाते हैं। और सबसे ख़ास बात, जो काम वह कम से कम दिनों में कर सकते थे लेकिन टेक्निकली दूसरों पर डिपेंड रहने के कारण उस काम में काफ़ी देरी हो जाती थी। तो इस तरह से उन्हें एक आइडिया आया कि क्यों ना उनके जो 7 बेटे थे उन्हें फिल्मों की ट्रेनिंग दी जाए, जिनकी रुचि जिस डिपार्टमेंट में हो उनको उस डिपार्टमेंट में ट्रेंड किया जाए। इसी प्लान के तहत वह अपने सातों बेटों को लेकर कश्मीर चले गए और वहाँ पे लगभग 2 महीने तक वह रहे और अपने सातों बेटों को 5 C's of cinematography की किताब दी। दोस्तों, 5 C's of cinematography नामक किताब में कैमरे के बारे में डिटेलिंग बताई गई है कि कोई भी फिल्म अगर आप शूट करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं, क्या क्या टेक्निकली चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, उसमें कौन कौन से शॉट्स लेते हैं, कैसे कैसे शॉट्स लेते हैं, किस तरह से सीन्स तैयार करते हैं, किस किस एंगल से कैमरा से शूट करते हैं। तो कैमरे की सारी मैथमेटिक्स उस किताब में बताई गई थी। तो इन सातों बेटों को थ्योरेटिकली और प्रैक्टिकली ट्रेनिंग दी गई। जब इनकी 2 महीनों की ट्रेनिंग पूरी हुई तो वे वापस मुंबई आ गए। अब सातों बेटों ने अपनी अलग अलग जिम्मेदारी अपने हाथों में ले ली। जैसे कि जिसकी एडिटिंग में रुचि थी वह एडिटिंग का डिपार्टमेंट ले लिया, जिसका फिल्म निर्देशन में रुचि था उन्होंने निर्देशन का बागडोर अपने हाथों में ले लिया, किसी की साउंड रिकॉर्डिंग में इंटरेस्टिंग थी तो वह साउंड रिकॉर्डिंग का काम ले लिया। तो इस तरह से सातों भाइयों ने अपनी रुचि के अनुसार अलग अलग डिपार्टमेंट अपने हाथों में ले लिया। दोस्तों, फिर इन 7 भाइयों ने मिलकर एक फिल्म बनाई जिसका नाम था दो गज ज़मीन के नीचे। दोस्तों, यह फिल्म महज 3.5 लाख में बनाई गई थी और इस फिल्म ने करीब 45 लाख रुपए का कारोबार किया था। दोस्तों, यह फिल्म उस दौर की बड़ी हिट फिल्म साबित हुई थी और फिर यह हिट फिल्म का निर्माण करने के बाद उन सातों भाइयों ने फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा और आगे जाकर एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी, जैसे कि बंद दरवाज़ा, वीराना, पुरानी हवेली, पुराना मंदिर, होटल, डाक बंगला इत्यादि। दोस्तों, यह 7 भाइयों की टीम, इनके आपसी रिश्ते भी बहुत ही मजबूत थे और कभी पैसों की वजह से इनके रिश्ते में कोई दरार नहीं आई। और इन 7 भाइयों की टीम ने लगभग 45 फिल्मों का निर्माण किया और आगे चलकर टीवी का दौर शुरू हो चुका था, जिसमें नए नए चैनल्स आने लगे थे। उसी दौरान जी टीवी एक नया चैनल लॉन्च हुआ था। तो उसी जी टीवी पर इनका जी हॉरर शो काफ़ी समय के लिए चला था और यह बहुत ही पॉपुलर रहा था।
फिर समय बीतने के साथ साथ फतेह चंद राम सिंघानी के पोते ने फिल्म का निर्माण और निर्देशन का बागडोर अपने हाथों में ले लिया। तो दोस्तों, यह था वीडियो 70-80 के दशक में हॉरर फिल्मों की शुरुआत करने वाले और ब्राण्ड नेम बनकर उभरने वाले रामसे ब्रदर्स की कहानी। दोस्तों, अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।